नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अभी अभी निकल रहा था तो मुझे एक जड़ी बूटी दिख गई, एक वनस्पति दिख गई, जिसका मैं अभी आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। देख लीजिए दोस्तों, ध्यानपूर्वक देख लीजिए, ये रोड के किनारे मिली है अभी अभी तुरंत। तो ये बड़ी ही अद्भुत और बड़ी ही दिव्य औषधि है। देख लीजिए दोस्तों, पहचान लीजिए, आपने इसको देखा भी होगा और जाना भी होगा। लेकिन दोस्तों आप इसके फ़ायदे के बारे में नहीं जानते होंगे, तो मैं इस वीडियो में आपको इसके फ़ायदे के बारे में ज़रूर बताऊंगा। ध्यानपूर्वक देखिएगा दोस्तों वीडियो, ये बड़ी ही बेनिफिशियल वीडियो है, आपके फ़ायदे के लिए वीडियो है। ये देखिए, ये रोड के किनारे ये अपने आप ही उगने वाला पौधा है। यह रोड के किनारों पे उगता है, खेत खलियानों जो खाली ज़मीनें पड़े होते हैं ना उस पर उग जाता है, मेड़ों पे उगता है दोस्तों। देख लीजिए, इसको पहचान लीजिए। इसकी पत्तियों को देखिए किस तरह की होती हैं। देखिए बांस की जैसे पत्तियां होती हैं ना, जैसे ईख की पत्तियां होती हैं, गन्ने की पत्तियां होती हैं, इसी तरीके से इसी के सदृश इसकी पत्तियां देख लीजिए हैं। और इसमें मंजरी लगती है, जैसे बाजरे में मंजरी लगती है, तो ये देखिए मंजरी होती है और ये बहुत अच्छे तरीके से चिपकती है, किसी भी कपड़े पे चिपक जाती है। इसको अगर तोड़ करके बच्चे खेलते हैं, आपने भी बचपन में इसको खूब खेला होगा। इसको तोड़ करके इसकी मंजरी को और जब किसी के ऊपर फेंकते हैं तो तुरंत चिपक जाती है। हाथ पे भी देखिए चिपक रही है दोस्तों। तो दोस्तों मैं इसका नाम बताऊंगा, इसको कैसे खाने का तरीका ये भी मैं बताऊंगा, और कौन-कौन सी बीमारियों में आपके काम आ सकती है ये भी मैं बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो जरा से भी अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना। जब आप एक लाइक करते हैं तो उस लाइक करने से मुझे कोई पैसे नहीं मिलते हैं, बल्कि मेरा मनोबल बढ़ता है और आपके लिए वीडियो बनाने का मन करने लगता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, यह जो पौधा आप देख रहे हैं ना, जो ये वनस्पति देख रहे हैं, यह एक तरीके की घास फूस मानी जाती है, झाड़ी मानी जाती है। लेकिन दोस्तों इसके औषधि गुणों के बारे में जानेंगे ना तो हैरान रह जाएंगे। दोस्तों चलिए इसका नाम बता देता हूँ। इसका नाम है दोस्तों कुत्ता घास, गीदड़ पूंछ के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इसकी जो मंजरी होती है, जो मंजरी लगी है, यह गीदड़ पूंछ के समान दिखती है, इसलिए इसको लोग कुत्ता घास भी बोलते हैं, इसलिए इसको गीदड़ पूंछ नाम से भी जाना जाता है। कहीं कहीं इसको कुतरी घास के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों आपके क्षेत्र में हो सकता है इस किसी और नाम से जाना जाता हो, आपके लैंग्वेज में इसको किसी और नाम से जाना जाता होगा। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। इससे क्या होता है कि जो दूसरे जो व्यूअर होते हैं, जो इसको पहचान नहीं कर पाते हैं, उनको पहचान करने में आसानी हो जाती है। दोस्तों इसका जो वनस्पतिक नाम है, यानी कि वैज्ञानिक नाम है जो, वह है setaria glauca. जी हाँ दोस्तों, यह setaria glauca के नाम से जाना जाता है। दोस्तों अगर आप इसका सेवन करते हैं ना, तो आपके अंदर जो पेशाब में जो जलन होती है ना, वह ठीक होती है। पेशाब में दर्द होना या पेशाब रुक रुक के आना या किडनी संबंधित कोई और परेशानी होना, इसके जो बीज होते हैं ना, बड़े ही उपयोगी होते हैं। पेशाब संबंधी कोई भी समस्या हो ना, पेशाब इसको सेवन करने से पेशाब खुल के आती है। पेशाब संबंधी, मूत्र संबंधी रोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन औषधि है। यह किडनी और लीवर को भी मजबूत करती है। यहाँ तक कि सांप के जहर को भी उतारने का काम करती है। इसके अलावा चर्म रोग यानी कि दांत, खास, खुजली, सोराइसिस, एक्जिमा, दिनाई आदि या फिर फोड़े फुंसी की समस्या हो, उसमें भी यह काफ़ी लाभ करती है। तो दोस्तों चलिए बताते हैं। सबसे पहले बात करते हैं और भी समस्याओं में बात करेंगे तो पहले बात कर लेते हैं मूत्र संबंधी अगर रोग हो तो आप इसका सेवन कैसे करेंगे। देखिए दोस्तों, मूत्र संबंधी रोग हो तो आप क्या करें, इसके जो ऊपर का जो मंजरी देख रहे हैं ना, इसको ले आएँ, जब ये पक जाए, अभी ये कच्ची अवस्था में पक जाए तब आपको इसको कलेक्शन कलेक्ट करना है। तो आपको क्या करना है, जब ये पक जाएगा तो इसको कलेक्ट करना है और इसको ना जब आप इसको कूटेंगे तो इसमें से बीज निकल जाएंगे। जैसे गेहूं को आप हम पीस, गेहूं को जब गेहूं से बीज को निकालते हैं, धान को निकालते हैं, मंजरियों में से बाजरे को निकालते हैं, तो इसी तरीके से इसका भी निकलते हैं छोटे छोटे बीज हो गए। और उसी बीज को आपको क्या करना है, फिर उसका पीस करके पाउडर बना के रख लेना है। और वो पाउडर को आपको गुनगुने पानी के साथ आपको सेवन करना है सुबह और शाम। अगर ऐसा करते हैं तो आपके मूत्र संबंधी रोग दूर हो जाते हैं। और मूत्र संबंधी बहुत ज़्यादा परेशानी है तो इसके साथ गोखरू के बीज को भी मिला लें। जितनी मात्रा में ये आप गीदड़ पूँछ के बीज को लेंगे उतनी मात्रा में गोखरू के बीज के भी चूर्ण को लेना है। दोनों को मिला करके अगर आप एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को सेवन करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन फ़ायदा मिलता है मूत्र रोगों के लिए, किडनी रोगों के लिए। अब उसी तरीके से जैसे मैंने बताया कि अगर चर्म रोग हो ना, किसी प्रकार का चर्म रोग हो या फोड़े फुंसी हो, तो इसकी मंजरी को देख लीजिए। ये मंजरी आप इसको चाहे पक्की अवस्था में ले लें, चाहे कच्ची अवस्था में अभी अभी भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस मंजरी को ना सिलबट्टे में पीसें, पीस करके इसका पेस्ट बना के और इसमें हल्का सा कपूर और हल्दी मिला करके अपने चर्म रोगों पर लगाते हैं तो आपके चर्म रोगों को यह ठीक कर देता है। और अगर फोड़े फुंसी है तो इसके पत्तों को पीस करके फोड़े फुंसी पे लगाने से उसके भी फोड़े फुंसी भी ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको कमजोरी हो गई हो, भयंकर से भयंकर कमजोरी, बिल्कुल आपका मन नहीं लगता है किसी काम में, शरीर में जोड़ों में दर्द बना रहता है, शरीर की मांसपेशियों में दर्द रहता है, हमेशा आलस आता है, ज़रा सा काम करते हैं थक जाते हैं, तो इसका प्रयोग एक बार ज़रूर करें। आपको क्या करना है, पकी हुई इसके बीज लाना है। जैसे मैंने बताया ना, पक जाए तो इसको कलेक्ट करिए और इसको क्या करिए कि खीर बना के खाएं। आपको दूध में मिला के जैसे खीर बनाते हैं ना चावल वगैरह का, तो इसके इसका भी मिलाइए, उसमें एक दो काजू डाल दें, एक दो बादाम डाल दें, किशमिश डाल दें, जो ड्राई फ्रूट डालते हैं ना, ड्राई फ्रूट इसके साथ डाल सकते हैं। और बढ़िया से खीर बना करके खाएं, जैसे मखाने की खीर बना के खाते हैं।
उसी तरीके से साबूदाने की खीर बना खाते हैं तो उसी जगह पे आपको डालना है इस मंजरी के बीजों का का प्रयोग करना है। लगभग एक आदमी को कम से कम 50 ग्राम के बराबर या 25 ग्राम के बराबर सूखा इसको जब आप रखेंगे तो 25 ग्राम के बराबर कम से कम 25 से 30 ग्राम के बराबर आपको एक आदमी खाएगा कि इसका खीर। तो उसी के हिसाब से बनाना है और डेली अगर आप रात को सोते समय खीर खाते हैं ना तो आपके अंदर गजब की एनर्जी, गजब की ताकत आती है। यह पौष्टिकता से भरपूर होते हैं, इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, फास्फोरस, पोटेशियम, मैग्नीशियम आदि जो चीज़ें होती हैं, जो तत्व होते हैं ना, जो विटामिन होते हैं, भरपूर मात्रा में पाया जाता है। शक्तिवर्धक यह होता है दोस्तों, बल को बढ़ाता है, पौरुष शक्ति को बढ़ाता है, बड़ा ही फायदेमंद है यह है गीदड़ पूंछ के बीज। दोस्तों इसका खीर बना के खाने से अगर आपकी धातु की प्रॉब्लम है, नपुंसकता की प्रॉब्लम है, नाइट फॉल की समस्या है, इन सबको यह ठीक करता है। तो यह आपकी गुप्त रोग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है उसमें भी यह काफ़ी लाभ करता है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको अंदरूनी समस्याएँ होती हैं, गुप्त रोग होते हैं, धातु की समस्या है, तो एक इसका एक प्रयोग और है जो कि बहुत ही और बेहतरीन फ़ायदा करेगा। आप इसको जड़ के साथ उखाड़ लें, एक पौधे को जैसे जड़ के साथ उखाड़ लिया तो जड़ को अच्छी तरीके से धो लें, यानी कि जड़ के साथ इसके समूल भाग को लेना है, पंचांग पंचांग जिसको बोलते हैं उसको लेना है और फिर इसको धो करके छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं और इसको छाए में सुखाना है। जब सूख जाए तो इसको सभी को, सभी भाग को, यानी कि फूल, इसके पत्ती, मंजरी आदि जड़ को सबको कूट पीस करके चूर्ण बना लेना है और फिर उसको एक चम्मच की मात्रा में गाय के दूध के साथ अगर शाम को या सुबह जब आपको टाइम मिले आप इसका सेवन कर सकते हैं। अगर करते हैं तब भी यह बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन फ़ायदा देता है आपको गुप्त रोगों के लिए। दोस्तों आपके शरीर में अनेक अनेक प्रकार का जो प्रमेह रोग हो वो ठीक होगा। माताओं बहनों में अगर लिकोरिया की समस्या है तो भी वो इसका प्रयोग कर सकते हैं, उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। बालों, बाल अगर झड़ते हैं ना तो अगर आप इसके पंचांग का चूर्ण अगर आप खाते हैं, जैसे मैंने बताया दूध के साथ, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है, बाल झड़ने की समस्या को यह से यह बचाता है। पौरुष क्षमता की जो दोस्तों पुरुष के जो दोस्तों पौरुष क्षमता को बढ़ाता है, उसकी क्वालिटी को बढ़ाता है, संतान प्राप्ति के लिए बहुत ही अचूक और अच्छी तरीके से यह काम करता है पुरुषों के लिए। दोस्तों जैसे मैंने पहले बताया कि सांप काटने में या किसी जहरीले कीड़े ने काट लिया, बिच्छू काट लिया है, उसमें भी यह काफ़ी फ़ायदा करता है। तो आपको क्या करना है, इसको जड़ के साथ उखाड़ लेना है। अगर किसी को सांप, बिच्छू आदि काट लिया हो, जड़ के साथ तुरंत उखाड़ें और उसको पीस करके ना उसका रस उसको पिलाएं, 20 से 25 एम एल रस पिला दें और जो पीस करके इसका पेस्ट बना के जो आप पीसते हैं तो पेस्ट भी तो बनता है, उसी पेस्ट को आप जहाँ पे काटा है वहाँ पे लगा दें और उसको मल दें।
ऊपर से नीचे की तरफ, मतलब जैसे जिधर रोएँ जिधर रोएँ निकले होते हैं, रोएँ का जिधर झुका होता है, उधर की तरफ आपको इसको घिसना है लगा करके और मसाज करना है जल्दी जल्दी से। तो इससे क्या होता है ना, जहर निष्क्रिय हो जाता है। अगर सांप ने काटा तो ये सांप के जहर को थोड़ी देर के रोकेगा, आपको डॉक्टर के पास ज़रूर ले जाना चाहिए, क्योंकि इसी पे निर्भर नहीं करना चाहिए। लेकिन विश्व और जो छोटे मोटे कीड़े काट लेते हैं, जो जहरीले होते हैं, उनके जहर को यह उतार देता है। तो इस तरह से यह जहरीले कीड़े आदि काटने में भी काफ़ी लाभ करता है। दोस्तों, चर्म रोग के बारे में तो मैंने बता ही दिया था। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया गीदड़ पूंछ के फ़ायदे के बारे में। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक दूसरी नई जानकारी, नई प्रयोग के बारे में, नए वनस्पति को लेकर के यहाँ आपके सामने समक्ष हाजिर होंगे। यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हंसते रहिए, मस्त रहिए दोस्तों। जय हिंद, नमस्कार।